हेलो बच्चों, nav bharti परिवार में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ कक्षा बारह का विषय Political Science यानी कि राजनीति विज्ञान, और राजनीति विज्ञान का अध्याय तीन जिसका नाम है विश्व राजनीति में अमेरिका का वर्चस्व। वर्चस्व का अर्थ बताओ, वर्चस्व का अर्थ क्या होता है? तो वर्चस्व का अर्थ होता है दबदबा। किसी क्षेत्र, किसी दबदबा किसी भी क्षेत्र में हो सकता है, राजनीतिक क्षेत्र में, आर्थिक क्षेत्र में और सांस्कृतिक क्षेत्र में। जब कोई ताकतवर देश अपने आर्थिक, राज, राजनीतिक और सांस्कृतिक दम पर, उसकी सांस्कृतिक ताकत पर, कि जब भी कोई ताकतवर देश या कोई महाशक्तिशाली देश अपने आर्थिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक दम पर या ताकत पर किसी अन्य देश या कमजोर देश पर दबदबा बनाने की कोशिश करे या प्रयास करे तो वह वर्चस्व कहलाता है। अमेरिकी वर्चस्व कब दिखा? तो अमेरिकी वर्चस्व कब दिखा? तो जैसा कि हमने देखा था, हमने पढ़ा था कि अमेरि, अमेरिका ने क्या किया, 1945 में जापान पर बम गिरा दिए, तो उसका वर्चस्व तो पहले भी था, लेकिन क्या हुआ कि सोवियत संघ के पतन के बाद, सोवियत संघ के विघटन के बाद उसका जो वर्चस्व था वह खुलकर दिखा। प्रथम खाड़ी युद्ध, बच्चों ये बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक है और इसमें से हमेशा एक प्रश्न जरूर आता है, तो आप इसे ध्यान से पढ़ें। 1990 में इराक ने कुवैत पर कब्जा कर लिया। क्या हुआ कि 1990 में जो इराक है उसने क्या किया, कुवैत पर कब्जा कर लिया। इसे समझाया गया पर यह कब्जा हटाने को नहीं माना, मतलब कि इराक को समझाया गया लेकिन इसने क्या किया, कुवैत पर से अपना कब्जा नहीं हटाया। फिर संयुक्त राष्ट्र संघ ने बल प्रयोग की अनुमति दी और फिर ये यूएनओ, यूएनओ है उसने क्या किया, बल प्रयोग की, यानी कि अब उस, उस पर मतलब हथियारों के द्वारा, मतलब अगर वो आराम से बात करने से नहीं मान रहा था तो उसने कहा दिया कि लड़ाई झगड़ा करो, युद्ध करो, पर है ना कुवैत को आज़ाद कराओ, तो मतलब युद्ध करने की अनुमति दे दी। ये एक नाटकीय फैसला था क्योंकि पिछले 45 वर्षों में यूएनओ ने इतना बड़ा फैसला नहीं लिया था, और ये क्या था, एक नाटकीय फैसला था क्योंकि पिछले 45 वर्षों में यूएनओ ने इतना बड़ा फैसला कभी नहीं लिया था। जॉर्ज बुश ने इसे नई विश्व व्यवस्था की संज्ञा दी। इस युद्ध में 34 देशों के 6,60,000 सैनिकों ने भाग लिया। और देखो बच्चों क्या था कि इसमें जो सैनिक छह लाख साठ हजार, इसमें जो छह लाख साठ हजार जो सैनिक थे जिन्होंने भाग लिया, उसमें से क्या था कि 33 देशों के कितने सैनिक थे, 33 देशों के 25% सैनिक थे। कितने सैनिक थे? 33 देशों के 25% सैनिक थे। और बाकी जो 75% जो सैनिक थे वो किसके थे? यूएसए के।
तो हम देख सकते हैं कि किस प्रकार मतलब सैन्य शक्ति में आ, या सैन्य मतलब सैन्य शक्ति में अमेरिका का वर्चस्व, उसका दबदबा है। इसे ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म कहा गया और इसे कौन सा ऑपरेशन कह दिया गया? Operation desert storm. बच्चों इस पार्ट में हम क्या करेंगे, चार ऑपरेशंस पढ़ेंगे और ये हमारा है पहला ऑपरेशन, ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म, और ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस युद्ध में स्मार्ट बमों का प्रयोग किया गया, यानी कि जो ये, ये युद्ध हुआ इराक पर, जो अमेरिका ने अमेरिका अमेरिका पर हमला किया या उस पर युद्ध किया, वो स्मार्ट बमों पर, यानी कि बहुत ही तकनीक मतलब हाल ही की तकनीकों का, तकनीकी से बनाए गए बमों का प्रयोग किया गया। इसे सारी दुनिया में लाइव दिखाया गया और ये सबसे महत्वपूर्ण पॉइंट है कि इसे सारी दुनिया में लाइव दिखाया गया। बच्चों हम जिस प्रकार मैच देखते हैं तो जिस प्रकार मैच हमें दिखाया जाता है लाइव, तो उसी तरीके से जो इराक पर जो अमेरिका ने हमला किया, युद्ध किया अमेरिका ने इराक से, वो उस युद्ध को लाइव दिखाया गया। तो इससे क्या, इससे क्या, इससे हम क्या समझते हैं कि कि वह इसलिए लाइव दिखाना चाह रहा था, वह सारे विश्व को, सारी दुनिया को ये दिखाना चाह रहा था अमेरिका कि अमेरिका ही एक एकमात्र महाशक्ति है और उसके पास बहुत सारी आ, स्मार्ट बम है या उसके पास बहुत सारी तकनीकी परमाणु मिसाइलें हैं। तो वह दिखाना चाहता था पूरी दुनिया को कि वही एक महाशक्तिशाली देश है। यह है उस घटना की जो प्रथम खाड़ी युद्ध है उसकी घट उस घटना की तस्वीरें हैं, जिससे हम समझ सकते हैं सकते हैं कि उस युद्ध की उस युद्ध की जो स्थिति है वो कितनी भयावह रही होगी या कितनी डरावनी रही होगी। बिल क्लिंटन बयालीसवें राष्ट्रपति, कार्यकाल इनका 20 जनवरी उन्नीस सौ तिरानवे से 20 जनवरी 2001 तक। पूर्ववर्ती जॉर्ज हर्बर्ट वाकर बुश, उत्तराधिकारी जॉर्ज वाकर बुश, जन्म जन्मतिथि 19 अगस्त 1946, जन्म स्थान होप अरकांसास। प्रथम महिला हिलेरी रोडम क्लिंटन, व्यवसाय वकील और राजनीतिक दल डेमोक्रेट। बिल क्लिंटन उन्नीस सौ बानवे में चुनाव जीते और राष्ट्रपति बने। उन्नीस सौ छियानवे में दोबारा राष्ट्रपति बने। इन्होंने अपने समय में घरेलू मुद्दों पर अधिक ध्यान दिया, व्यापार, जलवायु परिवर्तन, लोकतंत्र, नरम मुद्दे। यानी कि जो बिल क्लिंटन थे उन्होंने युद्ध उद्ध पे ध्यान नहीं दिया, उन्होंने युद्ध वगैरह पे ध्यान नहीं दिया, लड़ाई झगड़े पे ध्यान नहीं दिया। उन्होंने क्या किया कि व्यापार से संबंधित कि अमेरिका व्यापार में किस प्रकार आगे बढ़ सकता है, व्यापार में कौन कौन सी तकनीकें अपनाई जा सकती है, उन मुद्दों पर ध्यान दिया। और जलवायु परिवर्तन की उसका जो ग्लोबल वार्मिंग है वो किस प्रकार विश्व में प्रभाव डाल सकती है, उस पर ध्यान दिया। और लोकतंत्र और नरम मुद्दों पर उसने ध्यान दिया।
ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच, बच्चों पहले हमने ऑपरेशन फर्स्ट देखा, अब यह है हमारे चैप्टर का operation number two. Operation infinite reach, America के दूतावास केन्या नैरोबी पर आतंकवादी हमला हुआ। कि क्या हुआ कि अमेरिका के एक दूतावास पर केन्या पर आतंकवादी हमला हुआ और यह घटना कब की है? यह घटना 1998 यानी कि उन्नीस सौ अट्ठानवे की है। दार एस सलाम तंजानिया में बड़े बने अमेरिकी दूतावास में भी हमला हुआ और क्या हुआ, इसके एक और दूतावास पे हमला हो गया, तो इसके दो दूतावासों पे हमला हुआ। अलकायदा को इसका जिम्मेदार ठहरा गया और अलकायदा अलका अलकायदा एक आतंकवादी संगठन है, इसको इसका जिम्मेदार यानी कि इन हमलों का जिम्मेदार ठहराया गया। इस घटना के जवाब में ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच चला गया और इन जो इन जो अलकायदा ने इन दोनों ठिकानों पर उसके दूतावासों पर हमला किया, इसके जवाब देने के लिए, इसका जवाब करने के लिए इसलिए जो कार्रवाई करी उसको कौन सा नाम दिया गया? ऑपरेशन इनफाइनाइट रिच नाम दिया गया। अमेरिका ने सूडान और अफगानिस्तान के अलकायदा के ठिकानों पर क्रूज मिसाइलों से हमला किया और क्या हुआ कि अमेरिका ने इनका जवाब में, मतलब अलकायदा ने इन पर हमले कर दिए, इनके दूतावासों पर आतंकवादी हमले करे, तो इसके जवाब में इसने क्या किया कि अमेरिका ने सूडान और अफगानिस्तान के अलकायदा के जितने ठिकाने थे उस पर क्रूज मिसाइलों से, क्रूज यानी कि जो बड़ी बड़ी मिसाइलें होती है, जो बहुत शक्तिशाली मिसाइलें होती है, उनसे हमला किया। और इसमें भी उसका वर्चस्व दिख रहा है। क्यों? क्योंकि अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र संघ यूएनओ से भी आज्ञा नहीं ली और जो संयुक्त राष्ट्र संघ है या यूएनओ है उनसे भी उसने आज्ञा नहीं ली, जरूरी नहीं समझा और उसने क्या किया कि अलकायदा पर हमला कर दिया, अलकायदा के ठिकानों पर हमला कर दिया। अमेरिका ने नागरिक ठिकानों को निशाना बनाया, यह आरोप अमेरिका पर लगा और उसने अलकायदा पर ही अलकायदा पर ही आक्रमण नहीं किया, अलकायदा पर ही हमला नहीं किया। उसने क्या किया, अमेरिका ने कई ऐसे नागरिक ठिकाने जहां पर बेकसूर लोग थे, बिल्कुल जिन्होंने कुछ नहीं किया था, जहां बहुत मासूम लोग थे, उन जगहों पर भी हमला किया, जिससे कि उन आतंकवादियों को तो हानि हुई या नहीं हुई, लेकिन जो बहुत मासूम लोग थे उनको भी बहुत बड़ी बड़ी हानियां हुई। नौ ग्यारह की घटना, बच्चों ये घटना इस तरीके से क्यों लिखी गई है? जैसे कि हम लिखते हैं, पहले हम हमारे आ, हमारे इंडिया में लिखते हैं, सबसे पहले डेट लिखते हैं, फिर मंथ लिखते हैं और फिर क्या लिखते हैं, ईयर लिखते हैं। लेकिन अमेरिका में पहले क्या लिखते हैं बच्चों, पहले मंथ लिखते हैं और फिर लिखते हैं डेट और फिर लिखते हैं ईयर। तो उसी तरीके से नौ, तो ये मतलब है ना नौ सितंबर की घटना है, तो इसमें पहले क्या लिख दिया, मंथ लिख दिया और फिर क्या लिखिया, डेट लिख दी। तो यह 11 सितंबर की घटना है, तो पहले इसमें क्या हुआ, पहले मंथ लिख दिया और फिर डेट लिख दी, तो इसे क्या कहते हैं, नौ सितंबर, ग्यारह सितंबर की घटना। 11 सितंबर 2001 को अरब देशों के 19 अपहरणकर्ताओं किडनैपर्स ने उड़ान भरने के बाद चार अमेरिकी विमान पर कब्जा कर लिया। उसने क्या किया, अरब देशों के अरब देशों के 19 अपहरणकर्ताओं ने क्या किया, उड़ान भरने वाले चार अमेरिकी विमान पर कब्जा कर लिया। और हमने देखा कि वह बहुत ही शक्ति, अमेरिका बहुत शक्तिशाली यानी कि बहुत दबदबा रखने वाला देश है और उसके चार विमानों पर कब्जा कर लिया, यानी कि उसका डर कम है, उसका डर कम हो गया, उसका दबदबा कम है, क्योंकि अगर वो डरते आतंकवादी तो उनके विमानों पर कब्जा ही नहीं करते। पहला विमान कौन सा था? वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के उत्तरी टावर और टावर पर गिरा। जो पहला विमान था वो कहाँ पर गिरा? उत्तरी वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के उत्तरी टावर पर गिरा। दूसरा विमान वर्ल्ड ट्रेड सेंटर के दक्षिणी टावर पर गिरा और तीसरा विमान पेंटागन रक्षा विभाग की इमारत में गिरा। चौथा विमान पेंसिल्वे-, पेंसिल्वेनिया के खेत में गिरा, जो कि कांग्रेस की मुख्य इमारत से टकराना था, यानी कि ये जाना तो कांग्रेस की मुख्य इमारत पर था, लेकिन ये गया क्या, पेंसिल्वेनिया के खेत में जाके गिरा। लगभग 3000 लोग इस घटना में मारे गए। इस घटना के बाद ऑपरेशन एड्यूरिंग फ्रीडम चलाया गया। और जैसे कि हमने देखा था कि इस चैप्टर में हम चार ऑपरेशन पढ़ेंगे, तो हमने दो ऑपरेशन देख लिए। अब ये है हमारा तीसरा ऑपरेशन। मुख्य निशाना अलकायदा और तालिबान को बनाया गया। और इसमें मुख्य निशाना किसको बनाया गया? अलकायदा और तालिबान, जो कि आतंकवादी संगठन थे, जिन्होंने उसके, जिस पर उसके दूतावासों पर हमला किया था, आतंकवादी हमले किए थे, उनको उन्होंने क्या किया, मुख्य निशाना बनाया। सारे विश्व में गिरफ्तारियां की गई। और क्या हुआ, इसने मुख्य निशाना किसको बनाया? अलकायदा और तालिबान को बनाया। और क्या हुआ, सारे विश्व में गिरफ्तारियां की गई कि जहां जहां पर पूरे विश्व में अलकायदा और तालिबान के जो भी जो भी लोग हैं या कोई भी आतंकवादी जहां जिन पर उनको शक था, उनको गिरफ्तारी, गिरफ्तार कर लिया जाए, उनको गिरफ्तार किया गया। कैदियों को खुफिया जेल ठिकानों में रखा गया। और कैदियों को कहाँ पे रखा गया? खुफिया, खुफिया जेल ठिकानों में रखा गया। यहाँ तक कि यूएनओ के लोगों को भी नहीं बताया गया कि उन्हें कहाँ रखा गया, उनके सदस्यों को भी नहीं बताया गया। और ये खुफिया जेल ठिकाने कहाँ थे? क्यूबा के निकट ग्वांतानामो बे में थे। संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूएनओ के अधिकारियों तक को उनसे मिलने की अनुमति नहीं थी। और इस प्रकार अमेरिका का वर्चस्व था, इस प्रकार अमेरिका का दबदबा था कि यूएनओ के जो सदस्य थे उनको भी मिलने की उनसे उनसे इजाजत नहीं थी कि वो भी कैदियों से नहीं मिल सकते थे। यानी कि जो यूएनओ के जो सदस्य थे वो भी उन कैदियों से किसी प्रकार की भेंट नहीं कर सकते थे, उनसे किसी भी प्रकार की मुलाकात नहीं कर सकते थे, उनका पक्ष नहीं जान सकते थे, यानी कि उनको अपना पक्ष प्रस्तुत करने की अनुमति ही नहीं थी। ये देखिए उन नौ ग्यारह की आतंकी हमला, उसकी भयावह तस्वीरें। इराक पर अमेरिका का हमला। 19 मार्च 2000, 2003 को अमेरिका ने ऑपरेशन इराकी फ्रीडम चलाया। और ये है हमारे इस चैप्टर का चौथा ऑपरेशन। हमने देखा था कि हम चार ऑपरेशन पढ़ेंगे, तीन ऑपरेशन हमारे हो चुके हैं और एक ऑपरेशन ये है।
संयुक्त राष्ट्र संघ ने हमले की अनुमति नहीं दी थी और इसमें क्या हुआ, यूएनओ जो है उसने भी हमले की अनुमति नहीं दी थी, उसने मना कर दिया था अमेरिका को, लेकिन अमेरिका ने फिर भी क्या किया, हमला किया, यानी कि यूएनओ की बात नहीं मानी। इसका अर्थ है कि अमेरिका का बहुत दबदबा था और उसका वर्चस्व था। अमेरिका ने कहा इराक खतरनाक जन जनसंहार के हथियार बना रहा है, जबकि ऐसे सबूत इराक में नहीं मिले। और जब यूएनओ ने उसको मना किया कि हमला आप नहीं करोगे, तो अमेरिका ने कहा कि जो जो इराक है वो क्या कर रहा है, जनसंहार के, यानी कि बहुत कड़े खतरनाक खतरनाक हथियार बना रहा है, जबकि ऐसे हथियार ऐसे खतरनाक हथियारों के वहां पर कोई भी सबूत नहीं मिले कि वो वहां पर बना रहा था कि नहीं बना रहा था, तो वो नहीं बना रहा था। उसने क्यों हमले किए? तेल भंडार संसाधनों पर कब्जा करने के लिए उसने वहां पर इराक पर अमेरिका ने हमला क्यों किया? क्योंकि अमेरिका चाहता था क्या, इराक में जो तेल भंडार है, जो संसाधन है, उन पर कब्जा करना और इराक में अपनी मनपसंद सरकार बनाना। और वह क्या चाहता था कि इराक में उसके मनपसंद की सरकार बने। कौन? अमेरिका ये चाहता था कि इराक में क्या उसके मनपसंद की सरकार बने। इराक पर हमले से अमेरिकी कमजोरी नजर आई, समझाओ। इराक पर हमला तो कर दिया उन्होंने, वो शक्तिशाली देश था तो वो अमेरिका जीत तो गया, लेकिन उसकी कमजोरियां भी पता चली विश्व को। वो कमजोरियां क्या क्या थी? ताकत में अमेरिका सबसे आगे था, ये तो हमको सबको पता, उसका वर्चस्व था, उसने यूएनओ की भी बात नहीं मानी और हमला कर दिया। तो उससे पता चलता है कि वो बहुत दबदबा रखने वाला देश, महाशक्तिशाली महाशक्तिशाली राष्ट्र है, लेकिन वहां अपनी कब्जे वाली जगह पर कानून व्यवस्था स्थापित नहीं कर सका। और उसकी कमजोरी का मैं कैसे पता चला कि उसने इराक पर अपनी अपना उसने इराक पर जीत हासिल तो कर ली, वह युद्ध जीत तो गया, लेकिन फिर भी वह वहां पर क्या हुआ, कब्जे वाली जगह पर अपनी कानून व्यवस्था स्थापित नहीं कर सका, जनता के विरोध को कम ना कर सकता। और जनता ने बहुत विरोध किया किसका, अमेरिका का, कि उसने इस प्रकार बिना बिना पुख्ता सबूतों के हम पर ये इल्जाम लगाकर कि ये जनसंहार के हथियारों का निर्माण करा है, उस पर हमला कर दिया, तो जनता ने बहुत विरोध करा। तो अमेरिका इतना शक्तिशाली होने के बाद, इतना दबदबा रखने वाले देश होने के बावजूद भी क्या उन जनता के विरोध को न रोक पाया और राजनीतिक व्यवस्था बनाने में असफल रहा, और वहां पर कब्जे वाले स्थान पे वह अपना अपनी कानून व्यवस्था बनाने में भी असफल रहा। अमेरिका का सैन्य वर्चस्व यानी अमेरिका का सैनिक दबदबा, दुनिया की सबसे ताकतवर सेना, और जो अमेरिका की जो सेना है, जो उसका सैनिक वर्चस्व है, वो दुनिया की सबसे बड़ी, यानी कि दुनिया की सबसे बड़ी सेना किसके पास है, अमेरिका के पास है। सबसे ज्यादा सैनिक शक्ति अमेरिका के पास है, बड़ी चढ़ी सैन्य शक्ति है और उसके पास बहुत बड़ी चढ़ी सैन्य शक्ति है, सैन्य प्रौद्योगिकी, और उसके पास बहुत बड़ी सैन्य प्रौद्योगिकी, वो अपने सैनिकों के लिए बहुत इस तरीके की टेक्निक्स अपनाता है जिससे कि उसके सैनिक है ना एक आ, अच्छी व्यवस्था बनाए रखे और मतलब आधुनिक हथियार, और आधुनिक हथियारों का अमेरिका प्रयोग करता है, बार बार अपने हथियारों को आ, बनाता रहता है, परमाणु मिसाइलें बनाता रहता है, ट्रायल करता रहता है। तो वहाँ पे जो हथियारों की जो प्रौद्योगिकी है जो वो है आधुनिक है।
सैनिकों की सैनिकों की भी औद्योगिक मतलब जैसे सैन्यों की क्या है, प्रौद्योगिकी की है। सबसे अधिक रक्षा बजट और सबसे अधिक रक्षा बजट किसके पास है? अमेरिका के पास है। वह अपने सैनिकों पर बहुत खर्च कर सक, कर, खर्चा करता है। वीटो पावर, वीटो पावर क्या है बच्चों, ये हम देखेंगे विस्तार से। दुनिया के 12 ताकतवर देशों से अधिक रक्षा, मतलब इसका अर्थ है कि जितना दुनिया के 12 ताकतवर देश अपने अपने सैनिकों पर खर्च करते हैं, उनकी उनकी उनके लिए खर्च करते हैं, तो इतना ओनली एक अमेरिका खर्च कर देता है अपने सैनिकों के लिए, अपनी सैन्य शक्ति पर। तो क्या हुआ कि जितना 12 ताकतवर देश मिलकर करते हैं ना, उतना तो अमेरिका अकेला कर देता है। और बड़ी आर्थिक शक्ति, ये तो हमको पता ही है कि अमेरिका बहुत बड़ी आर्थिक शक्ति है। वीटो पावर क्या है? वीटो लैटिन भाषा का शब्द है जिसका मतलब होता है मैं अनुमति नहीं देता हूँ। संयुक्त राष्ट्र संघ, यूनाइटेड नेशंस ऑर्गेनाइजेशन, यूएनओ की संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद यूएनएससी के स्थायी सदस्य देश को मिला हुआ विशेष विशेषाधिकार है वीटो पावर, इसे वीटो पावर कहलाता है। स्थायी सदस्यों के फैसलों से अगर इन पांचों में से कोई देश सहमत नहीं हो तो वह वीटो पावर का इस्तेमाल करके उस फैसले को रोक सकता है। अमेरिका, रूस, चीन, फ्रांस और ब्रिटेन इसके सदस्य हैं। स्थायी सदस्यों के फैसले से अगर इन पांचों में से कोई देश सहमत नहीं है तो वह वीटो पावर का इस्तेमाल करके उस फैसले को रोक सकता है। यानी कि इनमें से एक भी देश अगर तैयार नहीं हुआ उस फैसले को, जैसे कोई फैसला लिया गया उसमें से एक भी देश तैयार नहीं है तो उसको रोका जा सकता है, उस फैसले को।